नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। आज का हमारा विषय है छोटी भाग्य रेखा। अक्सर लोग पूछते हैं और अक्सर लोग सोच सोच के परेशान रहते हैं, कहते हैं गुरुजी मेरे हथेली में भाग्य रेखा बहुत छोटी है, क्या मेरा भाग्य छोटा है, क्या मुझे धन संपत्ति बहुत ही कम मिलेगा? तो ऐसी बात बिल्कुल नहीं है कि छोटी भाग्य रेखा है तो आपके पास धन की कमी रहेगी या धन संपत्ति कम मिलेगा। भाग्य रेखा छोटी हो तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। हथेली के आकार, हथेली का आकार ये बतलाता है कि आपकी छोटी भाग्य रेखा भी बड़ी भाग्य रेखा का कार्य कर सकती है। तो हथेली का आकार जो है उसमें मुख्य रूप से ये देखने की और पर्वतों की स्थिति, ये दो चीज़ मुख्य होती है, इसे देख लिया जाना चाहिए सबसे पहले। तो सबसे पहले जिन भाइयों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो कृपया सब्सक्राइब कर ले। हाँ, चलिए आगे बात करते हैं। हथेली का आकार, हमारी उंगलियां कुछ इस प्रकार से हथेलियों पर, हथेली पर रहती है। अक्सर देखने को मिलता है, अगर ये सभी मान लिया जाए इस प्रकार से हो कि ये एक सीध में आ जाए, इस प्रकार से अगर कोई लकीर खींच दे और ये एक सीध में आती हो, अंगुलियां के जड़, ध्यान देने की बात है, अंगुलियां की जो जड़ होती है वो एक सीध में आती हो इस प्रकार से, लगभग लगभग पूर्णतः तो एक सीध में आती नहीं है, लगभग लगभग अक्सर देखने को मिलता है एक छोटी उंगली लोगों की यहाँ से शुरू होती है, इतनी इतनी दूर से शुरू होती है, इतनी दूर से, और अन्य उंगली यहाँ होती है, ये उंगली थोड़ी नीचे रहती है। तो जिन जातक के हथेली का इस सारी उंगलियां करीब करीब एक सीध से शुरू हो, लगभग लगभग की बात मैं कर रहा हूँ, तो ऐसे जातक की हथेली में अगर छोटे भाग्य रेखा भी होते हैं तो वो अच्छा कार्य करते हैं। छोटा भाग्य रेखा का अर्थ होता है, मान लिया जाए ये भाग्य रेखा इतना छोटा है, या सिर्फ वो मस्तिष्क से निकला है, यहाँ से निकला है यहाँ तक गया है, यह इतना छोटा सा है, तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर ये पहला कंडीशन, उंगलियां सीध में हो तो छोटी भाग रेखा भी अच्छा कार्य करती है। ऐसे जातक धनवान होते हैं, काफ़ी संपत्ति वाले होते हैं, इसमें कोई दो राय दो राय नहीं है, इनकी इनका जीवन भी अच्छा होता है। दूसरा कंडीशन, मान लिया जाए उंगलियां बहुत ज़्यादा वर्गाकार स्थिति में नहीं हो, एक सीध में नहीं हो, आपका शनि पर्वत की स्थिति अच्छी हो, सूर्य पर्वत की स्थिति अच्छी हो, तो भी छोटा भाग्य रेखा बड़ा काम करता है। पर्वतें की स्थिति अच्छी हो तो वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी बढ़ा देती है, व्यक्ति की क्षमता बढ़ा देती है, सोचने समझने की क्षमता, कार्य करने की क्षमता, सब कुछ अलग हो जाता है। तो छोटा भाग्य रेखा भी बड़ा कार्य करता है, हथेली के आकार पर निर्भर करता है।
भाग्य रेखा मस्तिष्क से निकल रही है, यहाँ से यहाँ तक मात्र है, तो लोग घबरा जाते हैं कि ये इतना इतना छोटा भाग्य रेखा है, मान लिया यहाँ से शुरू हुआ इतना। आपको घबराने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं, आपकी भाग्य रेखा मस्तिष्क से निकल रही है। आप अपने बल पर, अपने सोच पर, अपने सोचने समझने की शक्ति पर, अपने तर्क शक्ति पर, अपने कार्य करने की शक्ति पर आप तरक्की कीजिएगा और आपके पास धन होगा, क्योंकि आपकी भाग्य रेखा यहाँ मस्तिष्क क्षेत्र से निकल रही है। तो यही तो होती छोटी भाग्य रेखा है। अक्सर लोग सोचने लगते हैं मेरे हाथ में भाग्य रेखा छोटी है, लंबी लंबी होनी चाहिए। कभी लोग बोलते हैं कि मणिबंध से निकली भाग्य रेखा सबसे सबसे अच्छी मानी जाती है। ये बात तय है कि मणिबंध से निकली भाग्य रेखा सबसे अच्छी मानी जाती है, लेकिन छोटी भाग्य रेखा भी अच्छी सफलता देती है। आज के अंक में इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार। अच्छा लगे तो शेयर शेयर अवश्य करें, लाइक भी अवश्य।